हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से एक नए सेशन में। और इस सेशन में स्टूडेंट अपने डिस्कस करेंगे रीजनिंग के एक टॉपिक जिसका नाम है सीरीज एनालिसिस। अगर आपने डीएसएसबी का सिलेबस देखा होगा रीजनिंग का, तो उसमें एक स्पेशली टॉपिक दिया था उन्होंने एनालिसिस। और अगर कोई चीज़ स्पेशली मेंशन की होती है तो उस पर डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। अगर अपने पिछले पेपर को उठा के देखें, लास्ट ईयर के पेपर 2018, 2021, तो प्रत्येक पेपर में इस टॉपिक से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे। यह है सीरीज एनालिसिस। तो सीरीज एनालिसिस दो प्रकार से बनती है, एक तो अल्फाबेट पर बनती है और एक नंबर पर बनती है। आज इस लेक्चर में अपने अल्फाबेट पर लास्ट ईयर में जितने भी क्वेश्चन बने थे प्रीवियस ईयर्स के पेपर में, चाहे वो पेपर टीचिंग पोस्ट के लिए हो या नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए हो, उन सारे क्वेश्चनों को अपने इस लेक्चर में करेंगे और ये लेक्चर बहुत शानदार रहने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट, कहता है find out the next term. अपने को नेक्स्ट टर्म बतानी है इनमें से कौन सी है। अगर मैं इस सीरीज को देखता हूं तो पहला दे रखा है ए पांच डी, फिर एफ पंद्रह आई, के पच्चीस एन। अगर आप सीरीज को एनालिसिस करोगे तो यहां देखिए बीच में एक तो पांच दे रखा है, पांच के बाद पंद्रह यानी दस का गैप, फिर पंद्रह के बाद पच्चीस, फिर दस का गैप, यानी अब फिर दस का गैप आएगा तो कितना होना चाहिए, थर्टी फाइव। ओनली लास्ट वाले ऑप्शन में ही आपको थर्टी फाइव मिल रहा है। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका देखिए स्टूडेंट, दूसरा है ये देखिए ए एक पे आता है और डी चार पे आता है, तो दोनों का सम कितना हो गया पांच। एफ छह पे आता है और आई नौ पे आता है, तो दोनों का सम कितना हो गया पंद्रह, तो ये भी पंद्रह। उसी प्रकार अपने को एक अपने को टर्म देखनी थी कि दोनों लेटर्स का सम बीच में आना चाहिए। अगर मैं पहले ऑप्शन को उठाता हूं तो पहले एल बारह पे आता है और पी सोलह पे आता है, तो दोनों का सम अट्ठाईस आना चाहिए था, इस कारण ये ऑप्शन कट गया। और इन दोनों का सम चार सौ इकतालीस तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि दो लेटर का सम कभी भी, अब देखिए ये P है, P सोलह पे आता है और M चौदह पे आता है, अगर दोनों को M तेरह पे आता है, दोनों को जोड़ता हूं तो उनतीस आता है, जो कि गलत है। ये जो हमारा ऑप्शन नंबर फोर है ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता है कि from the given response find the missing letter in the series. अपने को ये तीन सीरीज दे रखी है, अपने को पूछ रहा है कि नेक्स्ट सीरीज क्या होगी। अगर आपको नहीं पता तो सबसे पहला काम आपको करना है कि जो लेटर दे रखे हैं उनका ऑर्डर लिख लेना है कि अल्फाबेट में वो कितने नंबर पे आते हैं। तो देखिए एल आता है ट्वेल्व नंबर पर, तो ओ कितने पे आ रहा है, ओ आ रहा है पंद्रह नंबर पर। उसी प्रकार टी ट्वेंटी पे आता है, डब्ल्यू तेईस पे आता है, बी दो पे आता है और ई पांच पे आता है। तो इन दोनों का देखिए इनमें गैप देखिए ये प्लस तीन हो रहे हैं, यहाँ भी प्लस तीन हो रहे हैं और यहाँ भी प्लस तीन हो रहे हैं, यानी जो अपने को नेक्स्ट टर्म ढूंढनी पड़ेगी उसमें प्लस तीन का गैप आना चाहिए। क्या आना चाहिए? गैप आना चाहिए। और एक तरीका और है, यहाँ देखिए इनमें आठ का गैप आ रहा है, आठ बढ़ रहे हैं, यहाँ भी आठ बढ़ रहे हैं, यहाँ भी आठ बढ़ रहे हैं और यहाँ भी आठ बढ़ रहे हैं। तो अपने को नेक्स्ट जो, जो टर्म लेनी है वो बी दो पे है, तो दस पे कौन आएगा? दस पे आएगा जे, और जे में अपने को तीन प्लस करने हैं, जे टेन पे आता है और एम कितने पे आएगा? फिर तेरह पे आएगा, यानी इसका जो आंसर आएगा वो आएगा जे एम। यानी किसी भी तरीके से आपको इस क्वेश्चन को डिकोड कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है choose the odd one from the given alternatives, यानी इनमें से किसी एक को अलग छांटना है कि कौन सा अलग है। अगर मैं देखता हूं कि एफ एच, एफ आता है छह पर और एच आता है एट पर, और एल आता है बारह पर और एन आता है चौदह पर, टी आता है बीस पर और आर आता है अट्ठारह पर, और क्यू आता है सत्रह पर और एस आता है उन्नीस पर। यानी इस क्वेश्चन में, इस ऑप्शन में दो प्लस हो रहे हैं, इस ऑप्शन में दो प्लस हो रहे हैं और लास्ट वाले ऑप्शन में भी दो प्लस हो रहे हैं, जबकि थर्ड ऑप्शन में दो माइनस हो रहे हैं। तो जो थर्ड ऑप्शन है वो इन सबसे अलग है, इस कारण इसका आंसर हुआ टी आर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है कि D A C E B D, फिर समानुपात दे रखा है H E H H E G, तो अपने को नेक्स्ट टर्म बतानी है कौन सी आएगी। कहता है कि इन दोनों का जो रिलेशन है वही इन दोनों का रिलेशन है, अपने को ये वाला टर्म बतानी है कि ये कौन सी टर्म होगी, जो इनका रिलेशन बन रहा है वही इनका रिलेशन बनेगा। तो देखिए कैसे होगा ये क्वेश्चन। अगर मैं डी ए सी को अल्फाबेटिक ऑर्डर लिखता हूं तो डी चार पर आता है, ए वन पे आता है और सी तीन पे आता है, और इसी का जो रिलेशन बना रहा है वो ई पांच पे आता है, बी दो पे आता है और डी चार पे आता है। तो देखिए यहां से आपको डी है, जो डी है वो चार यानी पांच हो रहा है, यानी डी के बाद जस्ट ई आ रहा है, यानी एक की बढ़ोतरी हो रही है, और एक है, एक के बाद क्या आ रहा है, दो हो रहा है, यानी फिर एक की बढ़ोतरी हो रही है। सी तीन पर है तो डी कितने पर है, चार पर आ रहा है। तो इसी प्रकार अपने से पूछा था कि एच ई जी का रिलेशन किससे होगा, तो एच आता है एट पर, अपने आगे जो आएगा वो आएगा नाइन पर, नाइन पर कौन आता है, आई आता है, और ई आता है पांच पर, अपने को अगला फाइंड करना है छह, तो छह पर कौन आता है स्टूडेंट, एफ आता है, और ये आता है जी सेवन पर, और अगला आएगा एट पर, एट पर कौन आता है, एच आता है, यानी जो हमारा आंसर आएगा वो आएगा I F H. तो अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं बन रहा तो सबसे पहले उसको अल्फाबेटिक ऑर्डर लिखिए, और अल्फाबेटिक ऑर्डर कैसे याद रखने हैं इसकी ट्रिक मैं आपको लास्ट वाले लेक्चर कोडिंग डिकोडिंग में सिखा चुका हूं, और उसमें भी मैंने आपको सारे वही क्वेश्चन कराए थे जो बैक पेपर में आए हुए थे, जितने भी पेपर हो चुके हैं डीएसएसबी के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहना select the option that is related to the term, third term in the same way as the second term to the relate to the first term. कहता है जिस प्रकार पहली टर्म दूसरी से रिलेट है उसी प्रकार अपने को थर्ड का रिलेशन फोर्थ से निकालना है। तो देखिए यहाँ क्या रिलेशन बन रहा है, ए जेड 625, तो बताइए जी आर का क्या रिलेशन बनेगा। अगर मैं आपको नहीं समझ आ रहा तो पहले ए का क्रम होता है एक और जेड का क्रम होता है 26। अब देखिए अपना इसका जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है 625। अब आप देखिए अगर मैं 26 में से एक घटाता हूं तो कितने बचते हैं 25, और 25 का अगर मैं स्क्वायर करता हूं तो आंसर आता है 625। यानी ये अपने को कह रहे हैं कि इनका पहले सब्सट्रैक्ट करना है इनके ऑर्डर का, फिर जो आपके पास आंसर आएगा उसकी स्क्वायर कर दीजिए, वो आपका रिलेशन बन जाएगा। तो यहाँ देखिए जी आर, जी आता है 7 पर और आर आता है 18 पर, दोनों का जो डिफरेंट है ना स्टूडेंट वो है 11, और 11 की स्क्वायर कर दीजिए वही हमारा रिलेशन होगा। तो 11 की स्क्वायर होती है 121, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड सही है। ये सारे क्वेश्चन करवाने का मेरा एक ही पर्पज है कि जितने भी टाइप के क्वेश्चन डीएसएसबी ने लास्ट ईयर के पेपर में बना रखे हैं वो सारे टाइप आपको करवाना। अब तक मैंने आपको 5 क्वेश्चन करवाए हैं या 4 क्वेश्चन, सबके टाइप अलग-अलग थे, यानी आप प्रत्येक टाइप बार-बार नया सीख रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है from the given response find the missing letter cluster in the series. कहता है कि अपने को फोर्थ टर्म बतानी है क्या आएगी। अगर मैं इसका पहला अल्फाबेट लेता हूं तो पहला अल्फाबेट है ई, और इसमें पहला अल्फाबेट है एफ, और उसके बाद है अल्फाबेट जी। तो देखिए ई के बाद क्या आता है एफ, एफ के बाद क्या आता है जी, तो जी के बाद क्या आएगा एच, यानी जो ऑप्शन एच से स्टार्ट हो रहा है वो आपका सही होगा। तो इसमें दो ऑप्शन स्टार्ट हो रहे हैं, यानी ये या तो ये बन सकता है या ये बन सकता है, यानी ये दो तो कट चुके हैं। उसके बाद देखिए जी, जी के बाद आई, आई के बाद क्या रहा है के। यहां आपको गैप मिल रहा है स्टूडेंट, क्या मिल रहा है गैप। यहां आपको एक प्लस कर रहा है, यहां एक प्लस कर रहा है, यहां आपको देखिए जी, जी सेवन पर, आई नौ पर और के इलेवन पर, यानी यहां आपको दो दो का गैप दे रहा है। तो जो अगली टर्म आएगी वो दो के गैप पे आएगी। तो के के बाद क्या आएगा तेरह आएगी, तेरह पे कौन आता है एम आता है, जो कि ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा बिल्कुल सही है। अगर आपको नहीं बन रहा, वही मैं बार बार बता रहा हूं, आपको अल्फाबेट ऑर्डर लिख लेने हैं तो आप इजीली से इस क्वेश्चन को बना पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है which of the following can replace the question mark. कहता है कि यहां अपने को बताना है कि यहां क्या आएगा। तो पहला मैं देखता हूं सी डी, यहां आपको दिख रहा है सी आता है तीन पर और डी आता है चार पर, और इनका आंसर आ रहा है बारह। अगर मैं इन दोनों का मल्टीप्लाई करता हूं तो आंसर आ रहा है बारह, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखते हैं एल, एल बी, एल आता है कितने पे आता है स्टूडेंट? एल आता है बारह पर और बी आता है दो पर। अगर मैं बारह को दो से मल्टीप्लाई करता हूं तो आंसर आता है चौबीस। यानी अपने को क्या करना है, अल्फाबेट के ऑर्डर लिखने हैं, ऑर्डर का मल्टीप्लाई करना है। यहां देखिए ई, एन आता है चौदह पर और ई आता है पांच पर। अगर मैं चौदह का पांच से मल्टीप्लाई करता हूं तो आंसर आता है सेवेंटी, जो कि ऑप्शन नंबर टू सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, from the given response find the missing term in the series. यानी अपने को अगली टर्म बतानी है, अगली टर्म क्या होगी। तो मैं देखता हूं पहला दे रखा है जे वन, क्या दे रखा है जे वन, उसके बाद दे रखा है एन फाइव, एन फाइव के बाद दे रखा है आर नाइन, आर नाइन के बाद दे रखा है we four. आपको अगला बताना है क्या होगा। अगर आपको नहीं समझ आ रहा तो मैंने आपको कहा था आप ऑर्डर लिख लीजिए। अगर मैं ऑर्डर लिखता हूं तो देखिए जे, जे आता है टेन पर और इसका आंसर दे रखा है वन। अगर मैं जे के जो ऑर्डर है उनको जोड़ता हूं, वन प्लस जीरो को जोड़ता हूं तो उसका सम आता है एक, यानी यहां से मैंने डिकोड कर लिया। उसी प्रकार मैं अगला देखता हूं, अगला आता है एन फाइव, एन का कोड होता है फोर्टीन। अगर मैं फोर्टीन के दोनों अल्फाबेट को जोड़ता हूं, दोनों ऑर्डर को जोड़ता हूं, वन प्लस चार, तो उसका सम आता है पाँच, यानी ये भी डिकोड हो रहा है। तो उसी प्रकार अपने को बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन अगला होगा। तो मैं इसके ऑप्शन को जोड़ के देखता हूं, अगर कौन सा ऑप्शन सेट बैठ रहा है। अब देखिए वी, वी आता है बाईस पर, तो बाईस के दोनों को जोड़ता हूं, दो प्लस दो कितने आते हैं चार, यहां ऑप्शन दे रखा है तीन, ये गलत है। उसके बाद जेड आता है दो, जेड छब्बीस नंबर पर आता है ट्वेंटी सिक्स, मैं दोनों को जोड़ता हूं टू प्लस सिक्स यानी एट आ रहा है, और यहाँ आ रहा है टू यानी ये भी कट। तो जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है ना बिल्कुल वो हमारा सही है स्टूडेंट। आपको क्या करना है, जो लेटर दे रखा है उसका ऑर्डर निकालिए, ऑर्डर में जितने डिजिट आ रहे हैं उनको जोड़ दीजिए, वही ये डिकोड मांग रहा है अपने से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the missing letter in the given series, यानी जो नेक्स्ट लेटर है वो अपने को निकालना है। तो अपने इसको डिकोड करते हैं क्या बन रहा है, इसमें क्या एक पैटर्न बन रहा है। तो देखिए डी आता है चार पर, नेक्स्ट एफ आता है छः पर, आई आता है नौ पर, एम आता है तेरह पर और आर आता है अठारह पर। अब इसको अपने पैटर्न को देखते हैं, यानी पहले दो लेटर में दो का गैप आ रहा है, अगले दो लेटर में तीन का गैप आ रहा है, फिर अगले दो लेटर में चार का गैप आ रहा है, अगले दो लेटर में पांच का गैप आ रहा है। तो अगले दो लेटर में जो गैप आएगा ना वो छह का आएगा, और अट्ठारह और छह कितने होते हैं चौबीस, और चौबीस पे कौन आता है स्टूडेंट, एक्स आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है कि निम्नलिखित में से किस विकल्प के शब्द युग्म में वही संबंध है जो संबंध नीचे दिए गए शब्द युग्म के बीच है। यानी जो रिलेशन इन दोनों के बीच में बन रहा है वही किसी ऑप्शन में बनेगा, वो ऑप्शन बताइए क्या होगा। पहले अपने इसका रिलेशन ढूंढते क्या है। एम आता है स्टूडेंट तेरह पर और एफ आता है छह पर और पी आता है स्टूडेंट सोलह पर और सी आता है तीन पर। अब इनमें रिलेशन ढूंढिए। देखिए पहले में तो तीन बढ़ रहे हैं और दूसरे में क्या हो रहे हैं, तीन घट रहे हैं। यानी पहले ऑप्शन में तीन बढ़ रहे हैं और दूसरे ऑप्शन में तीन घट रहे हैं। आपको ध्यान रखना है कि दूसरे ऑप्शन में तीन घट रहे हैं। अगर आप इसी को उठा लोगे ना तो तीन ऑप्शन तो डायरेक्ट कट जाएंगे। अब देखिए पहले इन दोनों में जो रिलेशन है वो तो तीन बढ़ा रहा है और एफ और सी में तीन घटा रहा है। तो अगर मैं दूसरा ऑप्शन उठाता हूं, देखिए एच आता है एट पर और एल आता है कितने पे आता है स्टूडेंट, एल आता है बारह पर, यानी ये तो बढ़ रहे हैं, दूसरे में तो घटाना है, ये तो कट गया। उसके बाद देखिए एफ, एफ आता है छः पर और डी आता है चार पर, यानी दो घट रहे हैं, तो ये तो कट चुका है। अगला देखिए एस आता है उन्नीस पर और टी आता है बीस पर, इसमें तो बढ़ रहे हैं, अपने को तो घटाना था, यानी घटाने वाले दो ही ऑप्शन है, सेकंड और थर्ड, बाकी में दो में तो बढ़ रहे हैं, उसको तो काट ही दो। अगर मैं थर्ड ऑप्शन चेक करता हूं तो देखिए एल आता है बारह पर और ओ आता है पंद्रह पर, यानी तीन बढ़ रहे हैं। उसके बाद देखिए टी आता है बीस पर और क्यू आता है सत्रह पर, यहाँ तीन घट रहे हैं, तो जो ऑप्शन नंबर थर्ड है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित श्रृंखला में लुप्त पद ज्ञात कीजिए, यानी मिसिंग टर्म बतानी है अपने को कि यहाँ कौन सी टर्म बैठेगी। तो पहला दे रखा है तीन के बारह, फिर पांच O twenty, seven S twenty eight, next term missing है। अगली दे रखी है इलेवन ए फोर्टी फोर। तो यहां अपने को बताना है, यहां आप कम से कम तीन या चार तरीकों से इस क्वेश्चन को बना सकते हो स्टूडेंट। अब पहला तरीका देखिए स्टूडेंट क्या है, पहला तरीका ये है, यहाँ तीन है, तीन के बाद यहाँ पांच आ रहे हैं, पांच के बाद यहाँ सात आ रहे हैं, सात के बाद यहाँ क्या आएंगे नौ, यानी दो दो का गैप आ रहा है। जो ऑप्शन नौ से स्टार्ट हो रहा है वो आपका हो सकता है, तो यानी दो ऑप्शन तो डायरेक्ट आपके कट चुके हैं स्टूडेंट, एक तो ये कट चुका है और एक ये कट चुका है। अब देखिए नेक्स्ट बारह बीस, यानी आठ का गैप, बीस, बीस से अट्ठाईस, आठ का गैप, फिर आठ का गैप, अट्ठाईस और आठ कितने होते हैं छत्तीस, यानी फिर दो ऑप्शन पर बात अटक चुकी है। अगला देखिए के, के आता है इलेवन पर, ओ आता है पंद्रह पर, यानी चार का गैप हुआ, फिर एस आता है उन्नीस पर, फिर चार का गैप हुआ, उन्नीस के बाद क्या आएगा तेईस, तेईस पे कौन आता है स्टूडेंट डब्ल्यू। तो जो ऑप्शन नंबर फोर्थ है वो हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा पद पहले पद से संबंधित है, यानी इन दोनों का जो रिलेशन बन रहा है और तीसरे और चौथे का वही रिलेशन बनेगा। तो अपने इनको क्या करते हैं, इनको अल्फाबेट लेटर लिख लेते हैं, यानी किस नंबर पर आ रहे हैं।
तो ये देखिए यहाँ जो एम आ रहा है ना स्टूडेंट वो तेरह पर आ रहा है, पी सोलह पर आ रहा है, जेड छब्बीस पे आ रहा है। तो यहाँ आप देखोगे स्टूडेंट, यहाँ पहले में कितने का डिफरेंस आ रहा है, पहले में छः यानी घट रहे हैं, उसमें भी फिर छः घट रहे हैं, फिर छः घट रहे हैं, यानी इन दोनों ऑप्शनों में छः छः का डिफरेंस आ रहा है, यानी छः अपने पीछे चल रहे हैं। तो इसमें भी अपने को छः पीछे चलना पड़ेगा। तो यहाँ देखिए, यहाँ जो ऑप्शन है ना स्टूडेंट, यहाँ अपने पास एच आता है एट पर, कितने आता है एट पर, एट से छः पीछे चलूंगा तो कितने पर जाएगा दो पर, दो पे कौन आता है बी, और एन आता है चौदह पर, चौदह से छः घटाऊंगा तो आठ, आठ पे कौन आता है स्टूडेंट एच आता है, और यू आता है इक्कीस पर, इक्कीस में से छः घटाऊंगा पंद्रह, पंद्रह पे कौन आता है ओ आता है। तो बी एच ओ जो कि सेकंड ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षर या अक्षरों को चुनिए, यानी कहता है कि इन चारों में से कौन ओड आउट है, यानी सबसे अलग कौन है। तो A C E F H J B D F O P R. अगर मैं इनका ऑर्डर देखता हूं तो ए आता है एक पर, सी आता है तीन पर और ई आता है पांच पर, और एफ आता है छह पर, एच आता है एट पर और जे आता है दस पर, बी आता है दो पर, डी आता है स्टूडेंट चार पर और एफ आता है छह पर, ओ आता है पंद्रह पर, ई आता है पी सोलह पर और आर आता है अठारह पर। यानी इसमें दो का गैप, इसमें दो का गैप, इसमें दो का गैप, इसमें दो का गैप, यहाँ भी दो का गैप, दो का गैप, लेकिन यहाँ देखिए एक का गैप आ रहा है, यानी ये सबसे अलग हो गया, जो कि ऑप्शन नंबर फोर हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद गलत है, तो दिए गए विकल्पों में से उस गलत पद को चुनिए। कहता है कि इनमें से कौन सा एक गलत है। अगर मैं इसको देखता हूं तो पहला है F four, H nine, J पंद्रह, एल ट्वेंटी फाइव और एन थर्टी सिक्स। तो यहां अगर पहले नंबर की ओर चलते हैं, यानी नंबर से ये पूरा क्वेश्चन ब्रेक हो रहा है, तो देखिए एफ फोर यानी टू की स्क्वायर, नाइन तो नाइन देखिए थ्री की स्क्वायर, और ट्वेंटी फाइव देखिए फाइव की स्क्वायर, और थर्टी सिक्स देखिए छः की स्क्वायर। यानी यहाँ जो आना चाहिए था वो चार की स्क्वायर आनी चाहिए थी, यानी सोलह आना चाहिए था। तो ये जो जे पंद्रह है ना स्टूडेंट, ये हमारा गलत है। पहले में दो की स्क्वायर, फिर तीन की स्क्वायर, यानी जब जे सोलह आना चाहिए था वहां जे पंद्रह दे रखा है, तो उसने बताया था कि कौन सा गलत टर्म है, तो जे पंद्रह हमारी गलत टर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से वही सही विकल्प चुनिए जो इस अनुक्रम को पूरा करता है, यानी सीरीज को जो पूरा करता है उसको बताना है अपने को। तो पहले मैं नंबर को पकड़ता हूं। नंबर देखिए पांच से दस हो रहे हैं, यानी पांच बढ़ रहे हैं।
फिर दस से सत्रह हो रहे हैं यानी सात बढ़ रहे हैं। पहले पाँच बढ़े, फिर सात बढ़े, अब कितने बढ़ेंगे? अब नौ बढ़ेंगे। सत्रह में यदि मैं नौ जोड़ता हूं तो कितने होते हैं? वो होते हैं ट्वेंटी सिक्स, यानी जिस में ट्वेंटी सिक्स आ रहा है वो हमारा ऑप्शन सही हो सकता है। तो देखिए एक तो ट्वेंटी सिक्स इसमें हो रहा है और एक इसमें हो रहा है, यानी थर्ड ऑप्शन और फर्स्ट ऑप्शन तो हमारा बिल्कुल एलिमिनेट हो चुका है। अब देखिए सेकंड और फोर्थ में कैसे चूज करना है, तो देखिए यू और वी, यू होता है इक्कीस पर और वी होता है स्टूडेंट बाईस पर, यानी इन दोनों में एक का गैप है। कितने का गैप है? एक का गैप है। उसके बाद एक्स जेड, एक्स आता है चौबीस पर और जेड आता है छब्बीस पर, इन दोनों में दो का गैप है। उसके बाद ए आता है एक पर, डी आता है चार पर, अब इनमें तीन का गैप है। अपने को अगले दो लेटर ढूंढने जिनमें चार का अंतर हो। तो पहला यहां देखिए डी, डी आता है चार पर और आई आता है नौ पर, इन दोनों में कितने का गैप है? पांच का गैप है, यानी ये ऑप्शन तो डायरेक्ट ही कट चुका है। अब देखिए डी आता है चार पर और एच आता है एट पर, दोनों में कितने का गैप है? चार का गैप है, और अपने को चार का गैप ही फाइंड करना था। तो जो ऑप्शन नंबर सेकंड है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है in the following question select the related letters from the given alternative, यानी इन दोनों का जो रिलेशन बन रहा है ना, आगे भी इन दोनों का रिलेशन बनेगा। तो अब देखते हैं क्या रिलेशन बन रहा है। तो यहां देखिए जो के है ना स्टूडेंट वो पी बन रहा है, I R बन रहा है और एम एन बन रहा है। अगर आपने अल्फाबेट को सही याद किया होगा तो मैंने आपको बताया था कुछ अल्फाबेट एक दूसरे के ऑपोजिट होते हैं। मैंने आपको बताया था के पी, कमला का पति सोलह का, यानी दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है। इंडियन रेलवे एक दूसरे के ऑपोजिट है, एम एन एक दूसरे के ऑपोजिट है, यानी ये एक दूसरे के ऑपोजिट बन रहे हैं। तो यहाँ भी अपने को ऑपोजिट निकालना है। तो टी का ऑपोजिट क्या होता है आपको पता होगा, जी टी रोड, तो जी और टी एक दूसरे के ऑपोजिट है, तो टी का ऑपोजिट क्या होगा? जी होगा। और ओ लो, आपको ध्यान है लो एक दूसरे के ऑपोजिट है, तो क्या आ जाएगा? एल आ जाएगा। उसके बाद इंडियन रेलवे, are का क्या होता है? आई होता है, तो जी एल आई किसका ऑपोजिट होगा? टी ओ आर का ऑपोजिट होगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा बिल्कुल सही है। अगर आपको ये ऑपोजिट सीखने हैं तो कोडिंग डिकोडिंग का चैप्टर जो मैंने लास्ट ईयर का क्वेश्चन करवाए हैं वहां आपको जाके सीखने होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उस जोड़ी का चयन कीजिए जो प्रश्न में दी गई जोड़ी से समान प्रकार से संबंधित है, यानी जिस प्रकार से इन दोनों का रिलेशन बताना है, दोनों का पेयर बन रहा है, तो अगला ऑप्शन उसी प्रकार से बनना चाहिए। आपको सबसे पहले क्या लिखना है, इन इनके सबके ऑर्डर लिख लेने हैं, यानी अपने एक पैटर्न फॉलो कर सकें। तो देखते हैं पैटर्न। ये देखिए मैं जब इनको ऑर्डर लिखता हूं तो एच आता है एट पर, के आता है इलेवन पर, एल आता है बारह पर और पी आता है सोलह पर। तो उसी प्रकार मैं अगले के भी इसके भी ऑर्डर लिख लेता हूं। क्यू आता है सत्रह पर, एम आता है तेरह पर, के आता है बारह पर, आई आता है नौ पर। तो यहां देखिए स्टूडेंट, जो एच है ना स्टूडेंट, ये वाला एच, ये बिल्कुल लास्ट में जाके एक बढ़ा देता है, यानी ये एट था, यहां कितना होगा नाइन।
ठीक है स्टूडेंट। और ये जो पी था ना लास्ट में, ये पी एक बढ़ा देता है, वो हो जाता है सत्रह, यानी सोलह था वो सत्रह बन गया। यानी इस प्रकार ये बता रहे हैं कि जो पहला व्यक्ति था उसमें एक बढ़ा दो, वो दूसरे का लास्ट वाला व्यक्ति बन जाएगा, और जो पहले का लास्ट वाला व्यक्ति था ना स्टूडेंट, उसमें एक बढ़ा दो, वो पहले का पहला, दूसरे का पहला व्यक्ति बन जाएगा। तो रिलेशन देखिए कितना अच्छा बना रहा है, यानी ये आठ था और ये नौ बन गया, और ये सोलह था ये क्या बन गया सत्रह, और ये ग्यारह था क्या बन गया बारह, और ये बारह था क्या बन गया तेरह। तो यानी अपने को बढ़ाना है, पहला चौथा कर देना है, चौथा पहला कर देना है, दूसरा तीसरा कर देना है, तीसरा दूसरा कर देना है, और सब में एक एक बढ़ा देने हैं। तो देखिए इसमें जो सेकंड ऑप्शन है वो बिल्कुल फिट बैठ रहा है इसके अंदर। देखिए टी आता है ट्वेंटी पर, और अपने को पता था पहला लास्ट वाला बनेगा एक बढ़ा के, तो देखिए यू आता है इक्कीस पर, बिल्कुल फिट बैठ रहा है। और यहाँ से जो चौथा था ना स्टूडेंट लास्ट वाला, वो ये पहला बन जाएगा। ए आता है एक पर, और इसमें एक बढ़ाएंगे तो क्या आ जाएगा दो, दो पे कौन आता है बी आता है। जो दूसरा था वो तीसरा बन जाएगा, एक्स, एक्स के बाद क्या आता है स्टूडेंट वाई आता है, और जो तीसरा था वो दूसरा बन जाएगा, डी के बाद कौन आता है ई आता है। यानी जो सेकंड ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in the following question select the related letter pair from the given alternatives. यानी इनका जो पेयर बन रहा है अगले का फिर वही पेयर बनेगा। आपको प्रत्येक क्वेश्चन में नए टाइप से सिखा रहा हूं, यानी किस प्रकार से बन सकता है, आपको किस प्रकार से क्वेश्चन को सोचना है वहां जल्दी से जल्दी। तो अपने पहले सबसे पहले इसके ऑर्डर लिखते हैं स्टूडेंट। तो देखिए यहाँ स्टूडेंट मैंने इसके ऑर्डर लिख लिए हैं। तो देखिए एफ आता है छः पर, आर आता है एटीन पर, ए आता है एक पर, आर आता है एटीन पर। इसी प्रकार मैंने इसके भी ऑर्डर लिख लिए हैं। अब देखिए इसमें रिलेशन बनाना है, क्या रिलेशन बन रहा है, यानी जो पहला व्यक्ति था ना छः पर, वो डायरेक्ट बारह हो रहा है, यानी छः बढ़ा रहे हैं अपने। और जो लास्ट वाला था ना अठारह, उसमें फिर छः बढ़ा दो, तो पहला लास्ट बन चुका है, उसमें छः बढ़ा दो। जो लास्ट था वो दूसरे का पहला बन चुका है, छः बढ़ा दो। तो ये देखिए जो सेकंड है ना स्टूडेंट वो थर्ड बन चुका है, छः बढ़ा दो। जो थर्ड है ना स्टूडेंट वो सेकंड बन चुका है, फिर छः बढ़ा दो। तो इसी प्रकार अपने को एक पेयर ढूंढना है जिसमें छः छः की बढ़ोतरी हो रही है। फिर फर्स्ट फोर्थ बन रहा है, फोर्थ फर्स्ट बन रहा है, सेकंड थर्ड बन रहा है और थर्ड सेकंड बन रहा है। तो मैं ऑप्शन नंबर सेकंड देखता हूं ना जो इसको प्रॉपरली डिकोड कर रहा है, तो जो ऑप्शन होगा सेकंड वो हमारा बिल्कुल सही होगा। अब आप इस क्वेश्चन को वहां आपके सामने चार ऑप्शन होंगे, इसको जल्दी से जल्दी कैसे करोगे, तो आपको पहला ही मिलाना होता है, ज्यादा दूर नहीं जाना होता। तो पहले ऑप्शन से ही दो ऑप्शन तो डायरेक्ट एलिमिनेट हो जाएंगे, यानी डी आता है छह पर, सॉरी डी आता है चार पर, और ये लास्ट बन जाएगा छह बढ़ोतरी करके। तो चार में छह जोड़ूंगा दस, दस पे कौन आता है जे, यानी पहले दूसरे ऑप्शन से ही पहला डिकोड हो रहा है, नहीं तो डायरेक्ट दो ऑप्शन तो डायरेक्ट एलिमिनेट हो जाएंगे स्टूडेंट। आप देख लीजिए, यहां देखिए अब ये देखिए, यहां देखिए जी आता है सात पर, कितने पे? सात, सात में छह जोड़ूंगा तो तेरह, लास्ट में तेरह आना चाहिए, और एल आ रहा है बारह पर, यानी ये तो डायरेक्ट कट चुका है, डायरेक्ट कट चुका है। फिर आप एक ऑप्शन और मिलाइए, यानी लास्ट वाला मिलाइए, डी था, यहां था, एन था, एन आता है कितने पे? एन आता है चौदह पर, और अपने को छह मिलाने थे, बीस आना चाहिए था, तो पहला मिल रहा है। अब आप जब लास्ट वाला मिलाओगे ना तो वहां भी आपको एक ऑप्शन और कटता हुआ दिखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिए, देखिए, दिए गए विकल्पों में अक्षरों की एक जोड़ी को ज्ञात कीजिए जो दिए गए जोड़े के अनुरूप है, यानी जो ये पेयर बना रही है अपने को दूसरा पेयर भी वैसा ढूंढना है। तो अगर मैं इसको ऑर्डर में लिखता हूँ, डी चार पर आ रहा है, ई पाँच पर आ रहा है और वाई पच्चीस पे आ रहा है, तो इसके सामने जो एक और दे रखा है अपने को शब्द, बी दो पर आ रहा है, सी तीन पर आ रहा है और डब्ल्यू तेईस पर आ रहा है। तो इनमें देखिए सबसे पहले दो दो की क्या हो रही है स्टूडेंट, कमी आ रही है, यहाँ भी दो की कमी आ चुकी है, यहाँ भी दो की कमी आ चुकी है, यहाँ भी दो की कमी आ चुकी है। तो अगर आप पहला ऑप्शन देखोगे ना तो पहले ऑप्शन में देखिए वी ओ आता है पंद्रह पर और एम आता है तेरह पर, यानी दो की कमी आ चुकी है। उसके बाद बी आता है दो पर, बी से अगर मैं बैक चलता हूं तो कौन आएगा, जेड, जेड आ जाएगा, ये देखिए बिल्कुल सही। उसके बाद देखिए डी आता है कितने पर, चार पर, चार में दो घटाए तो क्या आता है, बी आता है, जो कि ऑप्शन नंबर बिल्कुल पहला हमारे फिट बैठ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक नए पैटर्न का क्वेश्चन देखिए, कहता है निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में संबंधित अक्षर समूह का चयन कीजिए। कहता है यू वाई ई आई का जो रिलेशन है वो डब्ल्यू जी से है, तो मुझे बताइए ओ क्यू जे एल का रिलेशन किससे बनेगा। अगर मैं इसको देखता हूं, इसको ऑर्डर लिखता हूं, यू आता है इक्कीस पर, वाई आता है ट्वेंटी फाइव पर, ई आता है फाइव पर और आई आता है नौ पर। इसका रिलेशन बना रहा है डब्ल्यू जी से, जो तेईस पर आ रहा है और जी सात पर आ रहा है। किस प्रकार आ रहा है देखिए, तो पहले मैं दो अल्फाबेट, ये चार अल्फाबेट थे, चार अल्फाबेट से दो अल्फाबेट हो रहे हैं, तो मैं पहले दो अल्फाबेट को उठाता हूं। तो पहले दो अल्फाबेट है यू और वाई, इनका ऑर्डर है इक्कीस और पच्चीस। अगर मैं इनका एवरेज निकालता हूं, इक्कीस और पच्चीस का एवरेज होता है तेईस, और तेईस पे कौन आ रहा है, डब्ल्यू। उसी प्रकार लास्ट वाले दो अल्फाबेट का एवरेज निकालता हूं, पांच और नौ कितने होते हैं, चौदह, चौदह का एवरेज निकलेगा सात, और सात पे कौन आ रहा है, जी। तो उसी प्रकार अपने को इन दोनों अल्फाबेट का पहले का एवरेज निकालना है। ओ आता है पंद्रह पर और क्यू आता है सत्रह पर, इन दोनों का एवरेज कितना होगा, सोलह, और सोलह पे कौन आता है, पी आता है। उसी प्रकार अगले देखिए, जे कितने पे आता है, टेन पर, और एल कितने पे आता है, ट्वेल्व पर। दोनों का जो एवरेज होगा ना वो ग्यारह, और ग्यारह पे कौन आता है, के, यानी पी के, यानी कमला का पति सोलह का।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उस विकल्प को चुनिए जो दिए गए तथ्यों के से असंबंधित है। तो अपने को बताना है ओड आउट कौन है। तो अपने इनका नंबर देखते हैं। पहला नंबर है एफ, एफ आता है छह पर, और आई आता है नौ पर, और एल आता है बारह पर, और पी आता है सोलह पर। यहाँ इसका नंबर देखता हूँ, पहले इन तीनों के देख लेता हूँ ये अलग क्यों है इससे। तो देखिए एन आता है चौदह पर, पी आता है सोलह पर, एस आता है उन्नीस पर, डब्ल्यू आता है तेईस पर। यानी इनमें गैप देखिए, इनमें प्लस टू का गैप आ रहा है, फिर प्लस तीन का गैप आ रहा है, फिर प्लस चार का गैप आ रहा है। यानी पहले प्लस दो का, फिर प्लस तीन का, फिर प्लस चार का। नेक्स्ट ऑप्शन देखता हूं कि यही पैटर्न बन रहा है। बी दो पर आता है, डी चार पर आता है, जी सात पर आता है और के इलेवन पर आता है। यानी प्लस दो का गैप, प्लस तीन का गैप और प्लस चार का गैप, यानी इनमें एक ही पैटर्न फॉलो कर रहा है। अब इसमें देखिए क्या पैटर्न फॉलो कर रहा है। यहाँ एफ आता है छः पर, आई आता है नौ पर, एल आता है बारह पर और पी आता है सोलह पर। यानी यहाँ से पहला ही कट रहा है। यहाँ आपने तीनों ऑप्शन में देखा पहली बार दो बढ़ रहा है और यहाँ पहली बार में तीन बढ़ रहा है, तो ऑप्शन नंबर जो वन है इस कारण इनसे अलग है। ठीक है स्टूडेंट, अब एक इंफॉर्मेशन स्टूडेंट, आपको बहुत से रीजनिंग के क्वेश्चन मैं डीएसएसबी के जितने भी प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन बने हुए हैं या बन सकते हैं उसको मैं अपने फेसबुक पेज और डीएसएसबी का पेज बना हुआ है इंस्टाग्राम पर डीएसएसबी के नाम से डीएसएसबी अंडरस्केयर क्लासेस, अगर आप इसको सर्च करोगे इंस्टाग्राम पे तो आपको मिल जाएगा डीएसएसबी अंडरस्केयर क्लासेस। यहाँ आपको डे बाय डे नए नए क्वेश्चन से रूबरू करवाया जाता है जो लास्ट ईयर के पेपर में थे। और इसी प्रकार एफबी का पेज नाम है डीएसएसबी एस्पिरेंट के नाम से, अगर आप सर्च करोगे तो आपको फेसबुक पे मिल जाएगा। इन दोनों पेजों पर स्टूडेंट आपको डे बाय डे नए नए क्वेश्चनों से अवगत करवाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है कि निम्नलिखित श्रृंखला में लुप्त पद ज्ञात कीजिए। अगर आप इस श्रेणी को देखते हो तो पहला पद ज्ञात करना है, और अगर आपको पहली टर्म ज्ञात करनी होती है ना तो हमेशा पीछे से चलना चाहिए। तो पीछे आता है चौवालीस, चौवालीस के बाद चाल, चालीस, चालीस के बाद छत्तीस, यानी चार चार का गैप आ रहा है, और छत्तीस के बाद क्या आएगा, पहले क्या आएगा बत्तीस, यानी जिस ऑप्शन में बत्तीस है वो आपका ऑप्शन सही हो सकता है। यानी इससे बत्तीस से तो एक तो ये ऑप्शन कट चुका है और एक ये ऑप्शन कट चुका है, यानी दो ऑप्शन तो डायरेक्ट अपने कट कर दिए। अब फिर पीछे से चलना चाहिए, पी सोलह पर, आर अठारह पर, टी बीस पर, और बीस के बाद कौन आएगा, बाईस आएगा, और बाईस पे कौन आता है, वी आता है। तो इस कारण ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगले श्रृंखला में आने वाले शब्द का चयन कीजिए, यानी नेक्स्ट टर्म बतानी है। तो सबसे पहले नंबर को पकड़ते हैं, एक, एक के बाद आ रहा है दो, दो के बाद आ रहा है तीन, तीन के बाद क्या आएगा चार, यानी जिस ऑप्शन में चार है वो हमारा सही हो सकता है। यानी इस बार तो हर ऑप्शन में चार दे रखे हैं। अगला टर्म देखते हैं अपने, एक्स, एक्स आता है चौबीस पर, कितने पर? चौबीस पर। टी आता है बीस पर और ओ आता है पंद्रह पर। यानी पहली बार देखिए, पहली बार चार घट रहे हैं, कितने घट रहे हैं? चार। फिर घट रहे हैं पाँच, और अब कितने घटेंगे? छः। जब पंद्रह में से छः घटेंगे आएगा नौ, और नौ आता है आई पर। तो एक ही ऑप्शन में हमारे फिट बैठ रहा है, वो है थर्ड, यानी थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a series is given the one term in missing, यानी एक टर्म मिसिंग है और अपने को बताना है कि वो मिसिंग टर्म कौन सी है। तो देखिए यहाँ पहले पी ट्वेंटी थ्री और जी दे रखा है। अगर मैं इसका ऑर्डर निकालता हूँ, पी आता है सोलह पर और जी आता है सात पर, यानी सोलह और सात को जोड़ता हूँ तो आता है ट्वेंटी थ्री, यानी ये बिल्कुल पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं ये यही पैटर्न बैठ रहा है। वाई आता है पच्चीस पर, कितने पर? पच्चीस पर, और एल आता है बारह पर, यानी पच्चीस और बारह को जब जोड़ता हूँ तो कितना आता है? सैंतीस, यानी यही पैटर्न बैठ रहा है। अब अपने ऑप्शन में देखेंगे कि दोनों लेटर को जोड़ने पर जो सम बीच वाला आना चाहिए। मैं पहले को उठाता हूं, आर आता है अठारह पर और यू आता है इक्कीस पर। अठारह और इक्कीस कितने होते हैं? उनतालीस, जो कि गलत है। क्यू आता है सत्रह पर और यू आता है इक्कीस पर, दोनों को जोड़ता हूं तो आता है अड़तीस, ये भी गलत है। उसके प्रकार देखिए, उसके बाद देखिए सेकंड नंबर ऑप्शन, क्यू आता है सत्रह पर और वी आता है बाईस पर, जबकि इनका सम कितना है? देखिए थर्टी नाइन, जो कि बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उससे पहले यदि आपको वीडियो ये अच्छी लग रही है, आपके लिए हेल्पफुल है और आप चाहते हो कि आगे और वीडियो बनाई जाए, तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए कि आपको वीडियो कैसी लगी है। तो ऑप्शन देखिए स्टूडेंट, क्वेश्चन देखिए, दिए गए विकल्पों में से श्रेणी में लुप्त अक्षर समूह को फाइंड कीजिए। पहला दे रखा है जी एच, अब देखिए अगला दे रखा है एच आई जे, फिर दे रखा है जे के एल एम, फिर दे रखा है M N O P Q. अब देखिए पहला मैं देखता हूं जी एच, इसमें दो ही व्यक्ति हैं, कितने व्यक्ति हैं? दो। इसमें कितने? तीन, इसमें कितने? चार, और इसमें कितने? पांच। यानी जो अगला ऑप्शन बनेगा ना उसमें छह व्यक्ति होंगे, तो छह वाला हमारा सही होगा, जो सात वाला है पांच वाला है उसको तो डायरेक्ट काट दीजिए। अब देखिए इसमें सात अल्फाबेट बन रहे हैं, यानी ये तो हमारा डायरेक्ट कट चुका है। अब छह के लिए अपने फाइट करेंगे, किसके लिए फाइट करेंगे? छह के लिए। अब देखिए कैसे फाइट करेंगे, जी एच। अब देखिए ये पहले वाली जो टर्म है ना वो एच पर खत्म हो रही है और दूसरे वाली टर्म एच से स्टार्ट हो रही है। तो देखिए दूसरे वाली जहां खत्म होगी दूसरी वाली वहीं से स्टार्ट होगी। तो देखिए एच आई जे तीन आ गए। अब तीन जे पे खत्म हुआ है तो अगली टर्म में चार आएंगे, जे से स्टार्ट होंगे, जे के एल एम, और ये एम पर खत्म हो रही है तो एम से स्टार्ट करना है। और अब कितने आएंगे? पांच आएंगे, M N O P Q. और अब क्यू से खत्म हो रही है तो क्यू से स्टार्ट होंगे जिसमें छह आएंगे, Q R S T U V, जो कि ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा बिल्कुल सही है। ये स्टूडेंट हमारा, ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद।